Ukraine में जारी रूस के हमलों को देखते हुए Operation Ganga Mission के तहत अब तक 11,000 भारतीय नागरिकों की सुरक्षित वतन वापसी हो चुकी है। शनिवार तड़के एयर एशिया की उड़ान से दिल्ली पहुंचने वाले 170 नागरिकों का स्वागत करने पहुंचे विदेश राज्य मंत्री V Muraleedharan ने यह जानकारी दी। भारतीय वायुसेना का C-17 aircraft 210 Ukraine में फंसे भारतीय नागरिकों को Romania के रास्ते लेकर शुक्रवार देर रात Hindon airbase पहुंचा। ऑपरेशन गंगा के तहत IAF का यह विमान Romania की राजधानी बुखारेस्ट से शुक्रवार को रवाना हुआ था। वहीं पोलैंड के वर्साव में स्थित भारतीय दूतावास ने कहा, 2 इंडिगो और एक IAF की C-17 Globemaster के जरिए कुल 649 भारतीय छात्रों को रवाना किया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुक्रवार को एक बैठक की अध्यक्षता की, जिसमें युद्धग्रस्त Ukraine से भारतीय नागरिकों की सुरक्षित निकासी पर विचार विमर्श किया गया।
जो बॉर्डर क्रॉस करने तक हमें बहुत दिक्कतें उठानी पड़ी। बॉर्डर भी हमने खुद से क्रॉस करा, लेकिन उसके बाद में जो है एम्बेसी के लोग मिले, भारत सरकार के लोग मिले, उसके बाद में कोई दिक्कत नहीं हुई बॉर्डर क्रॉस करने के बाद। तो लेकिन उससे पहले हाँ बहुत सी दिक्कतें उठानी पड़ी और सरकार ने हेल्प करी बॉर्डर क्रॉस करने के बाद, और उससे पहले नहीं कुछ सरकार की हेल्प थी।
वहाँ के प्रशासन द्वारा कोई मदद मिला आपको, जो स्थानीय प्रशासन थे, पुलिस थी यूक्रेनियन जो?
और जी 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 यूक्रेनियन पुलिस जो थी वो हेल्प क्या करते, वो जो हमारा जो अपनी बस थी तो वो हमारी आसानी से पास हो गई, किसी ने कोई परेशान नहीं किया, बस यही था। और तो जो हम Romania रुके बॉर्डर क्रॉस करने के बाद में, वहाँ के लोकल ने भी बहुत सपोर्ट करा खाने पीने के लिए, और शेल्टर प्रोवाइड तो भारत सरकार ने करा ही था।
अभी आपके साथ कितने छात्र आए हैं अभी?
अभी हमारे साथ जो हमारी फ़्लाइट में हैं लगभग 250 छात्र हैं।
सरकार ने Ukraine की सीमा से सटे पड़ोसी देशों में अपने विशेष दूतों को नियुक्त किया है, जो अपने नागरिकों की सुरक्षित वतन वापसी में आने वाली बाधाओं को समाप्त करेंगे। हंगरी में केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी, स्लोवाकिया में कानून मंत्री किरण रिजिजू, Romania में नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया और पोलैंड में जनरल VK Singh हैं। विदेश मंत्रालय ने शुक्रवार को कहा कि अगले 24 घंटों में IAF के C-17 aircraft समेत कुल 16 उड़ानों को निर्धारित किया गया है। बता दें कि रूस ने पूर्वी Ukraine के दो विद्रोही इलाकों में सबसे पहले कब्जा किया और फिर राजधानी कीव व अब तक पूरे देश में हालात खराब हो चुकी है। हालांकि दोनों देशों के बीच दो दौर की वार्ता भी हुई और माना जा रहा है कि जल्द ही तीसरे दौर की वार्ता भी की जाएगी। Special desk, total news.